हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, good morning. Special guruji GM में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल में नए नए व्यूअर्स हैं तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मेरे और भी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। फ्रेंड्स, आइए मैं आप लोगों को गुड न्यूज़ बताने जा रही हूँ। ये देखिए, UP TGT PGT शिक्षक भर्ती 2022 विधानसभा चुनाव अधिसूचना से पहले TGT PGT के नए पदों पर होगी जल्द भर्ती। ये देखिए, UP TGT PGT शिक्षक भर्ती 2022 उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड UPSESSB ने सूबे में साढ़े चार हज़ार से अधिक सहायता प्राप्त अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक एवं प्रवक्ता के पदों पर भर्ती हेतु विज्ञापन जारी किया है। UPSESSB द्वारा UP TGT PGT शिक्षक भर्ती 2022 के लिए योग्य महिला एवं पुरुष उम्मीदवारों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। इस UP TGT PGT भर्ती 2021 के तहत विभिन्न विषयों के कुल पंद्रह हज़ार एक सौ अंठानवे रिक्तियाँ अधिसूचित की गई हैं, जिनमें बारह हज़ार छः सौ तीन पद प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक TGT तथा दो हज़ार पाँच सौ पंचानवे पद प्रवक्ता PGT के लिए शामिल हैं। सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे उम्मीदवारों के लिए एक सुनहरा अवसर है, जिसमें अनेक अभ्यर्थी इस UPSC SSB TGT PGT शिक्षक भर्ती 2022 UPSC SSB TGT PGT भर्ती 2022 के तहत उत्तर प्रदेश शिक्षा विभाग में अपना उज्जवल करियर बना सकते हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड UPSESSB विधानसभा चुनाव अधिसूचना से पहले पैंतालीस सौ से अधिक सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक, प्रवक्ता और प्रधानाचार्य के नए पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है। UPSESSB ने सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों को पत्र लिखकर तीन से पंद्रह दिसंबर 2021 तक ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से रिक्त पदों का विवरण अपलोड करने का निर्देश दिया है। समाचार सूत्रों की माने तो पोर्टल खुलने के एक महीने के अंदर प्रदेश भर के पैंतालीस सौ से अधिक एडेड कॉलेजों में रिक्त पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने पोर्टल पर मांगी है जानकारी, शिक्षक भर्ती को मांगी रिक्त पदों की सूचना। चयन बोर्ड ने चुनाव की अधिसूचना से पहले एक और भर्ती शुरू करने की तैयारी करने जा रहा है। ये बारह तक ऑनलाइन रिक्त पदों का अधियाचन अपलोड करना होगा।
उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव की अधिसूचना से पहले सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में सहायता अध्यापक सॉरी फ्रेंड सहायक अध्यापक, प्रवक्ता और प्रधानाचार्यों की एक और भर्ती शुरू करने जा रही है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों को पत्र लिखकर तीन से बारह दिसंबर तक ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से रिक्त पदों की जानकारी अधियाचन अपलोड करने का निर्देश दिया है। अधियाचन भेजने में किसी प्रकार की कोई कठिनाई न हो, इसके लिए हेल्पलाइन नंबर इतना इतना पर भी जारी किया गया है। खासतौर से सलाह दी गई है कि ध्यानपूर्वक परीक्षण के बाद सत्यापित अधियाचन ही भेजा जाए। साथ ही यह सुनिश्चित कर लें कि जनपद से भेजे गए रिक्त पदों के अलावा कोई और पद रिक्त नहीं है। इस बाबत एक प्रमाण पत्र भी चयन बोर्ड को देना होगा ताकि आगे, आगे चलकर अगर कोई जानकारी गलत निकलती है तो इसके लिए जिला विद्यालय निरीक्षक ही जिम्मेदार हो। माना जा रहा है कि पोर्टल खुलने के एक महीने के भीतर प्रदेश भर के 4500 से अधिक एडेड कॉलेजों में रिक्त पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। चयन बोर्ड ने जुलाई 2016 के चार साल बाद उनतीस अक्टूबर 2020 का पंद्रह हज़ार पाँच सौ आठ शिक्षकों को भर्ती करने के लिए विज्ञापन जारी किया था। हालाँकि कानूनी अड़चनों से उसे निरस्त करते हुए 15 मार्च 2021 का दोबारा पंद्रह हज़ार एक सौ अंठानवे पदों का भर्ती शुरू की गई। सुप्रीम कोर्ट ने यह भर्ती 31 अक्टूबर 2021 तक पूरी करने के निर्देश दिए थे। इस भर्ती के लिए अक्टूबर 2019 तक रिक्त पदों की सूचना मांगी गई थी। इसके बाद से दो साल का समय बीत चुका है। अब 31 मार्च 2022 तक सेवानिवृत्त हो रहे शिक्षकों के रिक्त पदों को सूच, की सूचना मांगी गई है। हालाँकि अभी यह स्पष्ट नहीं है कि नवंबर 2019 से 31 मार्च 2022 तक कितने पद रिक्त होंगे। आठ साल बाद प्रधानाचार्य भर्ती के आसार। नई शिक्षक भर्ती में प्रधानाचार्य का चयन चयन बोर्ड चयन भी किया जाएगा। चयन बोर्ड ने 2013 के बाद से प्रधानाचार्य भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं किया है, जबकि एडेड कॉलेजों में प्रधानाचार्यों की काफ़ी कमी है। दो साल पहले चयन बोर्ड ने जो अधियाचन मांगा था, उसी में चौदह सौ तिरपन पद खाली थे। इसके बाद काफ़ी संख्या में प्रधानाचार्य सेवानिवृत्त हो चुके हैं। फ्रेंड्स, वीडियो समाप्त होता है। यदि अभी तक आप मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मेरे और भी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो के साथ कल फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए गुड मॉर्निंग, टेक केयर।